नमस्कार। मित्रों, विगत एक सप्ताह से बिहार में शराबबंदी और उससे हुए मौतों पर हो हल्ला हो रहा है। इसका सीधा सीधा श्रेय माननीय बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को जाता है और इस मौत की जिम्मेवारी उन्हें लेनी चाहिए, क्योंकि उनकी जिद की वजह से बिहार में दारूबंदी नाम की कानून आई, जो महागठबंधन की सरकार थी पंद्रह सोलह में उस समय आई और वो बिल्कुल असफल रहा। दारूबंदी बिहार जैसे गरीब राज्य के लिए नहीं है और राजस्व की भारी क्षति होती है, जिससे विकास अवरुद्ध होता है। साथ ही जो छपरा और सिवान में जो सौ के आसपास मौत हुई है, ये गरीब गुरबे लोग हैं जो दिन भर मजदूरी करते हैं और रात को शाम को दारू पीकर खाते और सो जाते हैं। दारूबंदी अच्छी चीज़ है, ये मैं भी मानता हूँ, सभी लोग मानते हैं, लेकिन उन राज्यों, उन, उस देश के लिए जहाँ की सीमाएँ सुरक्षित हैं, महफूज हैं, चारों तरफ से वहाँ की सीमाओं पर पहरा है। हमारा बिहार प्रदेश देश नहीं है और ये अंतर्राष्ट्रीय सीमा से भी नेपाल से जुड़ा है, साथ ही बांग्लादेश से जुड़ा है। उसके अगल बगल जितने भी राज्य हैं, उत्तर प्रदेश हो, झारखंड हो, उड़ीसा हो, बंगाल हो, सभी जगह दारू सरकार बेचवाती है और बिकता है। इसलिए यहाँ ये संभव ही नहीं है कि दारूबंदी सफल हो जाए। ये माननीय मुख्यमंत्री का सिर्फ सिर्फ ये व्यक्तिगत जिद की वजह से बिहार में आज दारू से इतने लोग मर गए। इसके सीधे सीधे जिम्मेवार माननीय मुख्यमंत्री जी हैं। उन्हें तो तरीके से और सलीके से नैतिक जिम्मेवारी लेते हुए उनको इस्तीफा दे देना चाहिए और साथ ही उन्हें ये घोषणा करनी चाहिए कि कम से कम चार चार पाँच पाँच लाख रुपया मृतक परिवार को मिले, चूँकि उस परिवार का कसूर क्या है। पीने वाला, कमाने वाला, पीने वाला मर गया, वो अपने पीछे बच्चों को, पत्नी को छोड़ गया, उसका क्या कसूर है? अब वो क्या करेंगे? और नीतीश कुमार जिद में आकर के सदन में जो उनका लहजा था बोलने का, तुम कह करके नेता प्रतिपक्ष को, ये बहुत ही शर्मनाक और शर्मिंदा भरा है। इसके लिए उनको माफ़ी मांगना चाहिए बिहार की जनता से, मृतक के परिवार को संवेदना व्यक्त करना चाहिए और साथ ही उन्हें आर्थिक मदद पहुंच।